कैंसर एक ऐसी बीमारी है जो किसी को हो जाए तो उसका बचना असंभव माना जाता है। कैंसर जैसी गंभीर बीमारी जानलेवा तो है ही, लेकिन इसके होने के बाद किए जाने वाला ट्रीटमेंट भी बहुत दर्दनाक होता है। कुछ इलाज हैं जिन्हें अपनाकर इसे दूर करने में सफलता हासिल की जा सकती है, पर ऐसे भी इलाज हैं जिनके कारण मरीजों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इनमें से एक है कीमोथेरेपी के बाद पैरों में दर्द होना। तो चलिए आज की वीडियो में जानते हैं कि कीमोथेरेपी के बाद पैरों में दर्द क्यों होता है और इसका इलाज क्या है। नमस्कार, मैं हूं आप सभी के साथ कृतिका। कीमोथेरेपी एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें शरीर के सभी कैंसर सेल्स को मार गिराया जाता है। ऐसे में कई बारी ये आपके ब्लड सेल्स पर भी असर करता है। इतना ही नहीं, इस ट्रीटमेंट के अंदर दी जाने वाली दवाओं की वजह से भी मरीज के पैरों में दर्द हो सकता है। अब इसका इलाज क्या है, चलिए वो भी जान लेते हैं। सबसे पहला है स्ट्रेचिंग। कहते हैं कि अगर आप नियमित रूप से स्ट्रेचिंग करते हैं तो ऐसे में मसल्स क्रैम्प होने के आसार कम हो जाते हैं। दरअसल स्ट्रेचिंग से पैरों की मांसपेशियों को लचीला बनाया जाता है और ऐसा करने से पैर एक्टिव रहते हैं। इसके लिए पैर के अंगूठे को हवा में 4 से 5 बार ऊपर नीचे करें। ऐसा करने से पैरों के पंजों और घुटनों में आई ऐंठन दूर की जा सकती है। इतना ही नहीं, खूब सारा पानी पिएं। जी हाँ, एक्सपर्ट्स की माने तो शरीर में पानी की कमी के कारण मसल क्रैम्प्स हो सकते हैं। इन मसल क्रैम्प की वजह से पैरों में दर्द के अलावा एक समय पर ऐंठन भी आ सकती है। कहते हैं कि कैंसर ट्रीटमेंट के दौरान शरीर में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। आपको डॉक्टर की सलाह पर पर्याप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए। वहीं डॉक्टर से ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि आपको कितना पानी पीना चाहिए। इन सभी के अलावा पोटेशियम डाइट भी बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, शरीर में अगर पोटेशियम की कमी है तो ये वजह पैरों में क्रैम्प की समस्या को और भी ज़्यादा गंभीर बना देती है। डॉक्टर्स की माने तो कैंसर ट्रीटमेंट के दौरान दी जाने वाली दवाओं के कारण शरीर में पोटेशियम की मात्रा प्रभावित हो सकती है। ऐसे में डॉक्टर या विशेषज्ञ की सलाह पर शरीर में पोटेशियम की कमी को दूर करने के सोर्स तलाशने चाहिए। इन सभी के अलावा आप डॉक्टर की सलाह पर सूखे मेवे और दालों का सेवन भी कर सकते हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार।